अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक। आज हम दामन का डिज़ाइन बनाएंगे, बहुत आसान सा और बहुत नया सा। ये शर्ट है, इसके ऊपर हमने डिज़ाइनिंग करनी है। डिज़ाइनिंग करने के लिए एक हमें सेम कलर का कपड़ा चाहिए और एक कंट्रास्ट कलर का। ये दो तरह के मैंने दो कलर के पीस ले लिए हैं। दोनों की चौड़ाई और लंबाई सेम है। एक साइड से भी तीन इंच है और दूसरी साइड से भी तीन इंच है। दामन की उल्टी साइड पे हमने चेपी प्रेस करनी है। चेपी का जो पीस मैंने लिया है चौड़ाई में एक इंच है, लंबाई में दामन के बराबर है। इस तरह से इसको प्रेस कर लेंगे उल्टी साइड पे और इसके बाद हम डिज़ाइन तैयार करते हैं। ये देखिए, ये जो पीस हैं इनको हमने इस तरह से एक कलर के जो हैं उनको इस तरह से फोल्ड करना है और जो दूसरे कलर के हैं उनकी हमने ट्रायंगल शेप्स बनानी है। इस तरह से सारे पीस हम प्रेस करके तैयार करके रख लेंगे, फिर हमारा डिज़ाइन रेडी होगा। अब हम इसका डिज़ाइन किस तरह से बनाएंगे ये आप देखिएगा। अब ये जो पीस है इसको हमने साइडों से नोक की जो है इसकी वो कटिंग कर लेनी है। अब इसकी जो ट्रायंगल की नोक है वो रखनी है बिल्कुल सेंटर में दूसरे कपड़े के और थोड़ी सी ऊपर की तरफ निकाल देनी है। और जो नीचे वाला कपड़ा है उसको दोनों साइडों से इस तरह हम फोल्ड कर देंगे और रफ़ सिलाई लगा देंगे। रफ़ सिलाई से इसको फिट कर लेंगे। ये मैंने लगा ली है सिलाई। बिल्कुल इसी तरह से हमने सारे पीस रेडी कर लेने हैं। मैं आपको एक और बना के दिखाती हूँ। साइडों से थोड़ा थोड़ा कटिंग करेंगे, फिर बिल्कुल सेंटर में रखेंगे, नोक को थोड़ा सा ऊपर की तरफ बढ़ा के नीचे वाले पीस को फोल्डिंग कर लेंगे। बहुत आसान है और रफ सिलाई के साथ फिट कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं और आप बहुत ही आसान तरीके से कटिंग, स्टिचिंग या डिज़ाइनिंग सीखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखिए, इसी तरह से हमने सारा डिज़ाइन पहले से तैयार करके रख लेना है। इसको तैयार करने के बाद प्रेस करेंगे अच्छी तरह से ताकि और ज़्यादा इसकी फिनिशिंग आ जाए। फिर इसको दामन के ऊपर अटैच करेंगे। ये देखिए, मैंने डिज़ाइन रेडी कर लिया है।
दामन के ऊपर चेपी हमने पहले से प्रेस कर ली है उल्टी साइड पे। जितना हमें तैयार दामन चाहिए उतना हम निशान लगा लेंगे और उसके अंदर अंदर ही डिज़ाइन को फिट करेंगे। जो एक्स्ट्रा पीस है उसको छोड़ देंगे। जब डिज़ाइन को फिट करना है, एक डिज़ाइन रखने के बाद दूसरे की नोक थोड़ी सी उसके ऊपर रखनी है। ये देखिए सारी डिज़ाइनिंग मैंने सेट कर ली है। अब एक एक्स्ट्रा कपड़े का पीस हमने लेना है, इसको इस तरह रखेंगे और सिलाई उल्टी तरफ से लगाएंगे। जो हमारी सिलाई नज़र आ रही है चेपी के ऊपर, बिल्कुल उस सिलाई के ऊपर ही हमने सिलाई लगानी है। अब ये जो एक्स्ट्रा पीस है इसको हम प्रेस करेंगे। इस तरह से डिज़ाइन जो है वो नीचे की तरफ आ जाएगा और जो एक्स्ट्रा पीस है वो उल्टी साइड पे आ जाएगा। डिज़ाइन हमारा दोनों साइडों से बिल्कुल अच्छी तरह सफाई के साथ तैयार हो गया है। अब इस पीस को हमने फोल्ड करके यहाँ पे आप चाहें तो तरपाई कर लें, चाहे तो सिलाई भी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिलाई ही लगाई है। ये देखिए बहुत खूबसूरत सा दामन का डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए। Thanks for watching.